इस लेक्चर के अंदर मैं आपको कुछ और data types जो हैं वो बताने लगा हूँ जो बहुत ज़्यादातर यूज़ की जाती हैं कि discrete data है जी, continuous data है या binary data है, इन तीनों में फ़र्क क्या है, तो वही हम देखते हैं अब इस लेक्चर के अंदर। मैं अपनी स्क्रीन जो है आपके सामने लेके आता हूँ। अगर आपको पता है discrete, continuous और बाइनरी में क्या फ़र्क है तो please write down in the comment section, otherwise I am going to show you कि discrete data क्या होता है, continuous क्या होता है और binary data क्या होता है। सबसे पहले हम देखते हैं discrete, discrete data. Discrete data ऐसा डेटा होता है जिसको आप बेसिकली काउंट कर सकें विद इंटीजर्स। अब आप कहेंगे इंटीजर्स क्या हैं, तो इंटीजर्स जो हैं वो बेसिकली आपके नंबर्स होते हैं, एक, दो, तीन, चार से लेके सो ऑन, ठीक है। जो डेटा आप इंटीजर्स की मदद से लिख सकें और काउंट कर सकें उसको हम discrete data बोलते हैं, ठीक है। और इनके दरमियान इक्वल गैप होता है, ठीक है, और इनके दरमियान गैप होता है, यानी कि एक, दो, तीन, चार, एक से दो के दरमियान उतना ही गैप है जो दो से तीन के दरमियान, ठीक है। या आप ये कह सकते हैं एक और दो दोनों बराबर बराबर नहीं है, ये थोड़े से डिफरेंट है, एक और दो का डिस्टेंस डिफरेंट है। ऑन दी अदर साइड इसकी सिंपल एग्जांपल देने के लिए मैं बोलता हूँ, क्या आप मुझे बताएँ कि बाहर अगर कार पार्किंग में आप चेक करें कि कितनी कार्स जो हैं वो पार्क की हुई हैं, number of cars in parked area, अगर वो 43 हैं तो ये हमारे पास discrete data है, ठीक है। अगर यही चीज़ मैं आपसे पूछूं number of children in your family, number of children in your family, तो वो जितने नंबर हैं जो हम काउंट कर सकें, एक उसका बेटा, एक मेरे चाचू का बेटा, एक मेरी खाला का बेटा है, सारे मिला के आप कह सकते हैं कि जी पांच बच्चे हैं, ठीक है। सो ये हमने काउंट कर लिया, this is called discrete data. Discrete data क्या होगा, जिसको आप काउंट कर सकें, जिसको आप लिख सकें in an integer form. Integer की समझ आ गई आपको, ठीक है। देन हमारे पास आता है second one continuous data, con T N U O U S data. Continuous data क्या होता है, ऐसा डेटा जिसे आप एक रेंज की बेस पे लिख सकें, ठीक है। अब अगर मैं बताऊं एक से दो, इसके दरमियान भी जितने पॉइंट आते हैं वो भी इसके अंदर हैं, 1.2, 1.3 या 1.12, सारे पॉइंट्स ये मिनिमम से मैक्सिमम है, इसके दरमियान वाले पॉइंट्स भी हैं। यहाँ पे हमने देखा था दरमियान वाले ना आए, तो इसको हम बोलते हैं continuous data. और ये वैल्यूज़ जो हैं वो मेजरेबल होती हैं and can be infinitely subdivided, यानी कि ये बहुत ज़्यादा आप सब डिवाइड कर सकते हैं। आप डेसिमल वैल्यूज़ को 2 8 9 3 आगे तक लेके जा सकते हैं। और ये मेजरेबल क्वांटिटी होती है, यानी कि इसको आप मेजर कर सकते हैं, मेजरमेंट इसकी आप ले सकते हैं, मेजरेबल इसको बोल सकते हैं। और मेजरेबल का मतलब ये होता है कि आप जिस चीज़ को मेजर कर सकें, यानी कि सिंपल आपकी हाइट, सेकंड, आपका वेट आप उसे भी काउंट, अ, देख सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। मेजर का मतलब मापना नहीं है, मेजर का मतलब ये होता है किसी क्वांटिटी की क्वांटिटी को देखना। ओके, अ, टेम्परेचर ये भी मेजर किया जा सकता है, ठीक है। टाइम जो है ये भी इसी के अंदर आ जाता है, और इसको हम कहते हैं continuous data, ठीक है। Continuous data क्या होता है? जिसको हम मेजर कर सकें। डिस्क्रीट वो है जिसको हम मेजर कर सकें लेकिन, अ, काउंट कर सकें, ठीक है, 1 से 2 तक। अब अगर मैं आपसे आपकी हाइट पूछूं तो 5 फीट 6 इंचेस, या किलोग्राम में वेट पूछूं 50.67, ठीक है। सो जहां पे डेसिमल पॉइंट्स इन्वॉल्व हो जाएं उसे हम कहते हैं continuous data. और ये जो डेसिमल पॉइंट्स हैं इनको डेसिमल पॉइंट्स को हम फ्लोट डेटा भी बोलते हैं in Python, but that's another topic. So ये हो गया continuous data. अब तीसरी जो हमारी डेटा टाइप है जिसके बारे में मैंने आपको बताया, अक्सर औकात आप परेशान हो जाते हैं कि ये कौन सी डेटा टाइप है और लोगों को समझ नहीं आती, इसको बोलते हैं binary data. Binary data, binary data क्या होता है? ऐसा डेटा जो मैं इसको बोलता हूँ दोगला डेटा, दो मुंह वाला डेटा, दो चेहरों वाला डेटा। दोगला डेटा भी इसे मैं खुद ही बोलता हूँ, मतलब समझने के लिए दोगला डेटा, यानी कि इसका एक रुख ये है, दूसरा रुख ये है, सेंटर में कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। इसको ये भी आप कह सकते हैं डायरेक्ट यस और नो, या आप हाँ कह दो या ना कह दो, ठीक है। इसको आप binary data को 0 1 में भी शो कर सकते हैं, आप इसको ट्रू एंड फॉल्स में भी शो कर सकते हैं, ट्रू एंड फॉल्स, सही है। सो ऐसा डेटा जो दो मुंह रखता हो, या हाँ या ना, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं कि आप एक ऊपर हवा में कॉइन फ्लिप करें, जैसे क्रिकेट की टीम में टॉस करते हैं सबसे पहले, समझ तो गई हैं आप, तो जब आप कॉइन फ्लिप करें और वो ब्लैक उस पे आके गिरे, या तो वो हेड्स आ सकता है या टेल आ सकता है, ठीक है। सो ये जो कॉइन फ्लिप करना होता है ये बेसिकली binary data है, हेड या टेल। और सेकंड हमारे पास और चीज़ आ जाती है, लाइट को हम या तो ऑन करते हैं या ऑफ करते हैं, ठीक है। अगर आप डिम भी कर रहे हैं तो वो इसमें नहीं आएगा, that's another kind of data. तो लाइट को ऑन करना या ऑफ करना ये यहाँ पे आ जाएगा। सो binary data क्या होगा, जिसके अंदर आपके पास दो किस्म की कैटेगरीज इन्वॉल्व होती हैं, यस और नो, ट्रू और फॉल्स, समथिंग लाइक दिस। और हमारे पास continuous data क्या है, मैं आपके सामने दोबारा से ले आता हूँ। Discrete data जिसको हम काउंट कर सकें, number of children in a family. Continuous data ऐसा जिसे मेजर कर सकें, binary data ऐसा जो येस और नो पे डिवाइड, अ, डिपेंड करता है कि येस है या नो है, ट्रू है या फॉल्स है, या इस तरह से बाकी जो चीज़ें आप इसमें देखते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि आपके पास क्वालिटेटिव डेटा क्या है, क्वांटिटेटिव क्या है, पहले मैंने वो बताया। फिर कैटेगोरिकल और न्यूमेरिकल वो भी आपने देख लिया। फिर डिस्क्रीट और continuous एंड बाइनरी, इनकी भी समझ लगी। अब आपसे मेरा क्वेश्चन है, डिस्क्रीट और continuous किस डेटा टाइप का नाम है? ये न्यूमेरिक में आएंगे या कैटेगरी में आएंगे? ऑब्वियसली किस में आएंगे?
एग्जैक्टली न्यूमेरिक के अंदर आएंगे। Discrete एंड Continuous कहाँ पे आएंगे? न्यूमेरिक के अंदर, क्योंकि नंबर्स हैं, हैं तो नंबर्स ही ना, काउंट कर लो या वैसे। अब आगे चलते हैं, हमारे पास कॉइन हमने फ्लिप किया, binary data है, यस और नो। याद करें मेल एंड फीमेल का मैंने आपको बताया था, तो आपका ज़्यादातर ये जो binary data होता है, क्योंकि इसमें कैटेगरी इन्वॉल्व नहीं है, या एक साइड है या दूसरी साइड है, it can also come under nominal scale, ठीक है, but this data is called binary data. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा।